एक हिरनी को बच्चा डिलीवर करना था, जंगल, और ऐसा जंगल ढलान वाला जंगल, तो वो एक ऐसी जगह ढूंढ रही थी। हिरण का बच्चा घंटे दो घंटे में उठ के खड़ा हो जाता है, दौड़ने लग जाता है। वो ऐसी जगह ढूंढ रही थी जहां पर ढलान पर कोई खड्डा हो, जहां वो बच्चे को डिलीवर कर दे, जिससे कि कम से कम घंटा आधा घंटा वो नॉर्मलाइज होके, ऐसी जगह ढूंढ रही थी कि ढलान से फिसल ना जाए। अब विडंबना क्या, बादल गड़गड़ा रहे हैं, बारिश होने वाली है, तो खड्डे में पानी ना भर जाए, वो उससे फिसल ना जाए। तो मां इंश्योर करती है सब चीजों को कि सब सुरक्षित है ना। तो हिरनी इंश्योर कर रही है टू डिलीवर अ बेबी। बादलों की गड़गड़ाहट, ऊपर से बारिश, पेट में बच्चा, डिलीवरी के पेन्स चल रहे हैं, बच्चा किसी भी वक्त डिलीवर करना है, चॉइस ही नहीं है। जैसे ही वो डिलीवर करने के लिए तैयारी करती है तो उसकी सामने नजर पड़ती है, तो वहां एक शिकारी बंदूक लिए हुए खड़ा है। अब वो डर गई, दौड़ सकती नहीं, जीवन की परिस्थितियां हैं ये, वो दौड़ नहीं सकती, खड्डा वही है और खड्डा कहां ढूंढे। और वो ये सोच रही है कि मैं क्या करूं। वो फिर कोशिश करती है कि थोड़ा सा भाग ही लूं। ऊपर ढलान चढ़ाई, नीचे ढलान, ना इधर भागना ना इस, इस तरफ भागने की गुंजाइश ही नहीं। इस तरफ शिकारी खड़ा है, एक ही तरफ है, उस तरफ जैसे ही उसने मुंह किया तो शेर खड़ा है सामने, शेर खड़ा है सामने। ना इधर भाग सकती है, ना उधर भाग सकती है, ना ऊपर जा सकती है, ना नीचे जा सकती है, और बादल गड़गड़ा रहे। हिरनी की मनोव्यथा समझिए, आप भी होते हो उसमें, ऐसा नहीं है कि हिरनी की बात है। हिरनी सोच रही है मैं क्या करूं, क्या करूं मैं। तो फिर उसके अगला जहन में आता है कि मैं बच्चे को डिलीवर करके मैं भाग जाती हूं तो शायद इनका ध्यान भटक जाए, गोली मारेगा तो बच्चे को तो ना लगेगी, तो बच्चा तो पहले एक तरफ करूं, फिर गोली मेरे को लगेगी, मैं भाग लूंगी तो क्या पता शेर भी उधर ही भाग ले, बच्चे से ध्यान हट जाएगा। तो मेरा पहला कर्म क्या है, बच्चे को क्या करना, बच्चे को डिलीवर करना, क्योंकि गोली तो मेरे को लगनी है, मेरे को तो लगनी लगनी है, मेरे पास तो चॉइस ही नहीं है। तो जब मेरे को लगनी ही है गोली, फिर मैं भाग जाऊं तो शायद बच्चा बच जाए। बच्चे को जन्म देना और बच्चे को बचाना उस क्षण की प्रायोरिटी हो गई।
उसने आंखें बंद करी, आंखें बंद करी हिरनी ने, जैसे उसके अंदर ये ब्रह्म वाक्य आया हो, let me do my job, मैं अपना कर्म करूं और तू अपना कर्म कर। ये क्षण आते हैं जीवन में जिस वक्त, और यही धर्म है उस क्षण का, मेरे को क्या करना है इस क्षण, और गीता है उसका रास्ता। हिरनी ने कहा let me do my job and let him do his job. और वो बच्चे को डिलीवर करने लगी, बादलों की गड़गड़ाहट और पानी बरसने लगा। शिकारी ने गोली चलाई, गोली जाके शेर को लगी, शेर साफ, पानी बरसा, शिकारी फिसला, वो नीचे जाके गिरा। ऐसे प्रकट होते हैं भगवान। पर क्या तुमने कर्म किया? उस क्षण जो तुम्हारा कर्म था, उस क्षण जो तुम्हारा कर्म था, ये कहते हैं कृष्ण कर्मण्येवाधिकारस्ते, कर्म करना तेरा अधिकार। क्या होगा ये, पर क्या तुम उसकी बताई हुई इंस्ट्रक्शंस के मुताबिक चल रहे हो? जब तुम्हारे मन में यह है कि तुम्हारे क्लाइंट को सर्वश्रेष्ठता का अनुभव हो, तो तुमने जो डिलीवर करना है क्या वो शुद्ध है? फिर बारिश होगी ही होगी, होती है साहब। फिर वो जो शिकारी बंदूक लिए खड़ा था वो फिसलेगा ही, और उसके पहले गोली शेर को लगेगी ही, क्योंकि ये तुम्हारे अधिकार क्षेत्र नहीं है कि शिकारी को क्या करना चाहिए, ईश्वर को क्या करना चाहिए और शेर को क्या करना चाहिए। ये तुम्हारा डोमेन नहीं है, ये तुम्हारा अधिकार क्षेत्र नहीं है, ये उसका अधिकार क्षेत्र है। और वो प्रतिक्षण अपनी उपस्थिति को दर्ज करवाता है। वो कालिया कृष्ण है। कृष्ण का अर्थ क्या होता है? काला। जब कुछ ना दिखाई दे तो इसका मतलब कृष्ण प्रकट होने वाले हैं। इसका मतलब ही यह है कि अरे उसके दर्शन होने वाले हैं, अब वो दिखेगा, अब दिखेगा, क्योंकि मेरे को दिख नहीं रहा तो वो आ गया। इसका मतलब दो प्रकार का ज्ञान है, दो प्रकार का अंधेरा है। एक वो अंधेरा है जो तुमने क्रिएट कर रखा है, एक उसका अंधेरा है जिसमें तुम प्रकाशमान हो जाते हो। उसको प्रकट होने दो। और वो कहता है मैं कब प्रकट होऊंगा? जब तुम अपना कर्म करोगे, अपने गुण धर्मों का पालन करते हुए। फिर मैं खड़ा हूं, हो ही नहीं सकता कि मैं ना हूं। मैंने तो देखा है, मैंने वो अंधेरा देखा है साहब।
क्योंकि मैं जिस भी साइट पे जाता हूं मेरी स्थिति हिरनी जैसी होती है। हर क्लाइंट की वो पीड़ा, उसकी एक एक बात, उसके स्पेस की एक एक चीज मैं आत्मसात कर लेता हूं, मैं उसके साथ एकाकार हो जाता हूं। और फिर एक स्थिति ऐसी आती है, उसका पेन मेरा पेन हो जाता है, मैं उस पेन से गुजरने लगता हूं जिससे वो गुजरता है। और फिर मैं तैयारी करता हूं कि कोई बात नहीं, चढ़ाई है तो क्या हुआ, फिसलन है तो क्या हुआ, शिकारी खड़ा है तो क्या हुआ, शेर खड़ा है तो क्या हुआ, मेरा काम है वो डिलीवर करना जो उस कालिए ने मुझे कहा है। मैं अपने गुणधर्मों में लौट के आता हूं, मैं अपनी लिस्ट बनाता हूं, मैं वो लगा देता हूं, और वो बारिश होती है साहब उस रेन मेकर के जैसे, वो बरसता है और शिकारी भी साफ होता है और शेर भी साफ होता है और जीवन सुरक्षित हो जाता है। फिर वो हिरनी नाचती है, वो कूदती है, फिर वो खुश हो जाती है, वो प्रगट होता है, वो कालिया प्रगट होता है साहब। मैंने देखा है, मैं रोज देखता हूं और मैं उसी के भाव में एक हो जाता हूं। करते हो तुम कन्हैया, मेरा नाम हो रहा है। मैं कौन, ना तीन में ना तेरह में, ना पिद्दी ना पिद्दी का शोर हुआ, ये कमाल तो तेरा है। तू जिसमें बैठा है उसकी नजर मुझ पे डलवा देता है। तेरी एक नजर क्या पड़ी, हम कीमती हो गए, वरना बैठे थे नुमाइशेदान में। भाई उनकी नजर पड़ी तो हम कीमती हो गए, हम तो यूं ही बड़े हो गए क्योंकि हम उनके साथ खड़े हो गए। अरे हमारे क्या बड़प्पन, हम कहां के, हम कौन। एक राजा के साथ मैं खड़ा हो गया तो लोगों को भ्रम हो गया कि मैं भी राजदरबारी हूं। अरे ना भाई ना, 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 महासम्राट तो वो एक ही है कालिया। कुछ भी करता है, कभी बांसुरी बजाता है, कभी सात रंग दिखाता है, कभी अंधकार में प्रकट हो जाता है, कभी निराकार हो जाता है। तुम अपनी एक्सेलेंस से, तुम अपने कर्म की सिद्धि से, तुम अपने कर्म को प्रशस्त करके उसका अनुभव कर सकते हो। यही उसने लिखा है, अर्जुन मैं किसी के भी कर्म की श्रेष्ठता में मैं हूं। जब तुम अपनी श्रेष्ठता, जब तुम अपने गुणधर्म, जब उसकी वाणी को अक्षरशः पालन कर देते हो, अपनी प्रकृति को समझ जाते हो, उसके गुणधर्मों के अनुसार काम करने लगते हो, उनको परफेक्ट करने लगते हो, उसको वैल्यू एडिशन के लायक महत्वपूर्ण कर देते हो, फिर कालिया टेक ओवर कर जाता है। और कोई साधन मैं तो नहीं जानता। मैं कहता हूं परम धारणाओं को धारण करो, किसी की दुकानदारी को अपने ऊपर लादने मत दो, तुम उस भीड़ का हिस्सा मत बनो। मैं तो तुम्हें उस एक परसेंट में लाना चाहता हूं। मेरी जिद है ये, मेरी जिद है ये। बावड़ापन हो रखा है मेरे को, तुम समझ ही नहीं सकते। और इसमें या तो पार लग लोगे या आर पार हो लोगे। क्या होगा? किनारे के इस तरफ खड़े हो, मैं चाहता हूं उस तरफ खड़े हो जाओ, खड़े किनारे पे ही रहोगे, पर अंतर है, थोड़ा सा अंतर है इसमें, क्योंकि उस पार खड़े हो। अंधकार को प्रकट होने दो, परंतु तुम कर्मों की अग्नि को जलाना शुरू कर दो। तुम्हारे कर्मों की अग्नि से वो कालिए को पैदा होने दो। चमत्कार तो एक ही आदमी करता है भाई, और कोई ना करता, किसी के बस का ना है। अपने कर्म को, पैसे को कमाने के लिए तुम्हारा रोल क्या होना चाहिए? ज्ञान को अर्जित करो, पहले अपने ज्ञान के खाने चेक करो, क्या तुम्हारे ज्ञान के खाने सही हैं, उनका अभ्यास करो।